नमस्ति द्याथी वित्रों सांतिनी केतन सिक्षन संकुलमा तमारू हार्दीक स्वागत करूछू धोरण नवनी अंदर आपड़े पाट बे न्याय मंत्री विसे आजे आपड़े अभ्यास करीशू तो तिना लेखक छे श्री सुदर्शन जी तो उसका जन्म सन 1896 निधन सन 1968 सुदर्शन जी का मुल वास्तविक नाम बद्रिनात सर्मा था आपका जन्म 1896 पंजाब राज्य के सियालकोट नामक स्थान में हुआ था बचपन से ही आपने कहानिया लिखना प्रारंब किया था पुस्पलता, सुप्रभाद, परिवर्तन, पंगट, नगीना, आदि आपके सुप्रसीद कहानिकार संग्रह है आपका एकमात्र उपन्यास है भाग बन्ति इस कहानी में समराड असौक सर्वसरेश न्याय मंत्री की खोज में था शीशूमन पाल से मुलाकात होने पर उसकी योग्यता देखकर उसे न्याय मंत्री बनाया न्याय न राजा देखता है न रण न्याय तंत्रप पर विश्वास दिलाने के लिए यहां प्रयाज किया गया नई पिठी के लिए इस प्रेरक कहानी द्वारा न्याय मंत्री की जिम्मेदारी का भी महत्व समझाया गया तो यह था सुदर्शंजी द्वारा लिखीत नियाय मंत्री जी का संग्षिप्त वर्ण तो आजे हूं तमने गुज्राती में इनी भारता कई संबड़ाऊचु तो तमें ध्यान पूर्वग सांबढ़चु के सांजनों समय हतो राजा ने एक नियाय मंत्री ने खोज हती तलास हती इतले राजा असो नियाय मंत्री ने सोत्ता सोत्ता एक नगर मा जाइछु या फर्ता फर्ता सांज पड़ी जाए छे तो एक भाम्मन ना घरे, एक अतिती पनिले ते जाए छे। रातरे इना घरे इने रात आराम एक दीवस रात में गुजारवा माटे एक लातनी माघनी करे छे मने रातरे शुवा दे सो कालेओं सवार यह जतो हुरिश पेलो जे भाई हतो यह भाम्मान होतो एने पन कितु आओ अति थिनो सत्कार करेशे बंडे जना रात रे खाई पी यहने वातो करता वातो करेशो एमा जे आवेल परदेशी हता है एमने कितु के नियाए विस्षे नी वातो निकड़ी इटले कितु के नियाए हमने के रे खाई है इना रिष्य नी चर्शा थाती तो बंडे एक विस्षे नी वातो करता हुए जिए तो जे दो bends यह ने दोश ने दोश नी नियाए बराबर थातो न थिकर नाथी तो परदेशी वातो करता हुए जिए मैंने वाला फ्राम बंद वदकी हो कितु के आज taki इमके न्याय अन्याय बराबर एक विजाना उफर्थ तो जोवा मड़ेशी अन्याय चातो जोवा मड़ेशी तो पहला वाते करी के तमें इमके दोस घाढ़ो खुबज मुश्कील छी पने न्याय आपको कुप कठीन बाबल छी इले फिला कि जो आओ अफसर मने मडे के तो कोन साच्चो न्याय क्या ह drastic सीशू प्राइक तो कि मने मरक सुछ भी चोखते हिसके तो साच्च न्याय कर से कर दो कि परदेशी क्यों बचिकिती कि कोई अपरादी स किक से भी चाहत कि शोखवा मड़े में परज्यात करिया अपिस एटले बनने जना वाद गिवाद करता तेले केता में अवसरज मागो छो तो कि हाँ पछी बनने जना सुई जाएची सवारे लोजी परदेशी हतो ए जतो रहेची पछी विजा थुड़ा दिवस्व पछी अच्छाना कज सही निको आवेची अनि पछी राजना दरबार माने जना तो जे राजना असोक अच्छा थुड़ा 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 थुड परदिश यह तो एज राजा समराठ हतों। लिए राजा एकिदू किसी सुपाल तमें के अवस्वर माकता दाने, तो आस्ति तमने हो न्याय मंत्री बनाऊचु। अंगुठी किमके मुद्रा अंगुठी वींटी आपेछी राज मुद्रा तरीके वींटी पेरावची कास्ति तमें आ न्याय मंत्री शुप। पची सरस्मजानों कामकाच चाले से, सारो प्रबंध है जाए से, कोई ने कोई जाती डर रहतो न थी बधा रात रहे, घर खुला मुकी मुकी ने जता रहे से, तेम चता कोई ने डर न थी, सारो प्रबंध तो तो एक महिनों भीती गयों, अचानक ज, नगर ने अंदर एक स सारी हुआ चाता है, एमकी नगर ने अंदर हत्या थाई से, तो तो शिसुपाल ने तो अंगज हराम थाईगी, को काटली बदू व्यवस्ता करवा चाता है, जो आओ बने तो रात दिवस, खावा पिवानों छोड़िन रात दिवस, सतत एच चिंता मरे अचे के अचे कोण, पछी तो नगर नर दर्बार मा पण जता न थी, सतत एच गोतवानों प्रयोत न करेच, गोत्ता गोत्ता है, इमने साची परिस्तिते नों ख्यालावी जाईशू, पछी राजा ना दर्बार मा हाजर थाईशी, राजा है कि तो कि शिसुपाल तमें कहता था कि न्याय, अन् बात है, शिसुपाल मजाने समझावेचे, कि हत्यारों पछी जे सैनी को हुईशी, इन्हें आदेश करीशी, कि जाओ अफिला राजा ने तमें गिरबतार परिले, तो तो राजा तो लाल पिलो गुस्सा मत ही जाईशी, तो मनिर्ग, इनके बंदी बनावानों को होच, तो क राजा तमें गिरबतार परिले, तो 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 राजा परिले, तो राजा तमें गिरबतार परिले, तो राजा तमें गिरबतार परिल करें नहीं वासर, और मैं हुझे आप्स natal. नशिध में भूझावन करैं। से कि तुछाहिए उत्यवों अमें यह्जिने करने के करी। और शिक्छाह हुआ था मैं छिफल साल आता ह Nawet Thatche RO朋友 करें। सीशू पाल पाँ समया को show निदू ना भी बनावे ची अने शोनानी मूर्ती बनावे ची अने सोनानी मूर्ती पहांच्ये चड़ावी देच लिए इल्के बधरेक ने आफने नियाए समाने जोई यह राजा की रंग और पोई ने अन्याए था हो नजू हो नजूत आफने शाबित करी बथा भी त्रों में पच्छी जारे बदा दर्बारियों पाछा जवा जाई तो नियायय मंत्री तरीके जिसुपाल हतो इमने पोटानी विंटी उतारी ने राजाने आप माझा जाई जाए जहुँ तमारो आ कारपार संभारी नहीं सब्गू। तरीके जहें देखिये हो जाए जाने और मनेप योच निवीवा जाएम च्तरशा जाई जओ आजफि उत्हों को कर्यां कारी नहीं और field थो बसे कुछ दिए दोद्हारी यारतरियों के विद्यार्थि मित्रो के हुँ तमने धो besten तो संध्या का समय था, चारो और अंधिकार फेल चुका था, सांजनों समय है तो, चारे बाजु अंधिकार फेलाई चुके लोग तो, ऐसे में किसी ने बाहर से दर्वाजा खट खट आया, इतलामा बार्थी को के दर्वाजों खट खट आया, कौन है अंधर से आवाजाई, ब्राह्मन सिशू पाल ने थोडाशा दर्वाजा खट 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 आया, वह सी ब्राह्मन सिशू पाल हट तो, तेने थोड़ो दर्वाजों खुली ने पूछु के कौन चूँँए एक परदे सिशू, क्या मुझे राथ काटने के लिए स्थ स्थान मिल जाएगा सुमने एक राद गुजारवा माटे यह समय स्थान जग्या मरसे जैसे ही सिसुपाल ने पूरा दरवाजा खोला उसके सामने एक नव यूवग खड़ा जेव पूरू दरवाजों खोले हो तारे निम सामें एक नव यूवग नव यूवान मालास उफोद उन्होंने मुश्कुरा कर कहां यह मेरा सवभाग्य है अती थी के चरणों से यह घर पवित्र हो जाएगा आईए पधारिये जे सिसुपाल भ्राम्मन हतों इने की तुक मारू सवभाग्य मारू सवभाग्य छे के मारा गर अती थी अती थी मतलब के जो ती थी वगर जे अतिथी को लेकर शीशुपाल घर में गए और उनका आदर सतकार किया जे मैमान आवे आता है एने लईने शीशुपाल घर में जाये और इनो आदर पूर्वक इनो सन्मान करे छे फिर दोनों उस समय की देश की अवस्था पर बाते करने लगे पछी बन्ने जणा उंता उंता बन्ने जणा वातों करेशी अवस्था उपर एस समय ने दसा उपर वातों करेशी शीशुपाल ने कहां शीशुपाले की तू आजकल बड़ा अन्याय हो रहा है कि हमला हमला आपना नगर मां बहुँज अन्याय था इत्रेयों परन्तु पर्देशी उस बात से सहमत ना था परन्तु पर्देशी जी हतो इनी वातनी अंदर सहमत इनी साते स्विकार्या नो तो वह बोला दोस निकलना तो सुगम है परन्तु कुछ करके दिखाना कठीन है इप दोस काठो तो सहलू जे परन्तु तेने कहीं करीने बताऊ खुबज मुश्किल छी शीशुपाल बोले अ हुआ थे जो से पांड़ी भूए तो हुँपन देखाली सको की न्याय ठेः कोने कहा है तो आप अफसर चाहते हैं रडेशी निकला, कि तमें अफसर मागो चूए तो हाँ, स्थिशुपान नेकला है, थो और चकतल कि अफसर प्रसंगनी राह जूर। फिर कोई अन्याई नहीं होगा पछिज अपरा नगन इंदर आधिसमा कोई अन्याई नहीं था है बिलकुल नहीं परदेसी ने मुस्कूर आकर कहा यह बहुत कठीन काम हैं परदेसी अस्ता-इस्ता कि क्या काम खोब सरण नथीम के मुश्किल चे ब्राह्मन के लिए कुछ भी पर कुछ न बोले, पर कुछ देर बाद वेस हो गई, पची बनने जना सुई जाईचे, सुब उठकर परदेशी ने सिसुपाल को धन्यवाद देकर उनसे विदाली, सवार थयू, परदेशी ये सिसुपाल ना धन्यवाद कीता, केम के रातरे यहां इमने उंगवा माटे स्थान आपने जग्या आपी इतला माटे इतना और उन्हें दर्बार में चलने के लिए कहा, पच्छी ने दर्बार माँ जवा माटे कीतु, सिसुपाल सहम गए, सहम जन्यवाद आश्चे रच किते हैं, के आशुपाल वे समझ नहीं सके कि समराट में उन्हें क्यों बुलाया है, समझ समझी न सके कि समराट यह एमने केम राजा इमने केम बोलाया है, कहीं उस परदेशी ने तो समराट से जुठी सची सिकायत नहीं कर दी, जब उन्होंने देखा कि परदेशी ही समराट असो है, इन्हों कलेज मतलब के दिल ने धड़कनों धग धग धवाला नहीं जोयू, तो कि परदेशी है, तो एज राजा समराट बोले, भ्रामन देवता, मैं आपको न्याय का अफसर देना चाहता हूँ, आप तयार हैं, समराट के वाला लागे छे, कि भ्रामन देवता, कि भ्रामन देव तमें न्याय नो अफसर माकता हता, तो आपवा माठे तयार छो, तमें तयार छो, पहले तो सिसुपाल अच्छानक आवी आपती। फिर बोली, यदि समराट की यही इच्छा है तो मैं तैयार। जो समराट राजा ने इवी इच्छा होए कि उहूं न्याय मंत्री बनू तो उहूं तैयार छुट। बहुत ठीक, कल से आप न्याय मंत्री होएं। समराट ने कहा और अपने हाथ से अंगूठी उतार कर सिशु पाल को पहनादे। यह समराट असोग की राजमुद्रा थिया। अब शिशु पाल न्याय मंत्री थे। अवे तो अखा नगना न्याय मंत्री बनीगा शिशु पाल। उन्होंने राज्य की समुझित व्यवस्ता करना आरम कर दिया। इमने राज्य ने बद्धित व्यवस्ता सरू करी ना कि उनके सू प्रबंध से राज्य में पूरी तरह सांती रहने लगे। इमना सारा प्रबंधी योईशू योग्य प्रबंधी आखा नगर निंदर आखा राज्यमा बधिरीते सांतीरे वालागी, किसी को किसी प्रकार का भय नहीं था, कोई ने कोई पर्म प्रकार नो भय न हतो, लोग दर्वाजे तक खुले छोड़ जाते थी, लोग को दर्वाजाने खुला मुकीने पन जता था, चारो तरफ न्याय मंत्री के सुप्रबंद और न्याय की धूम मज गई, चारे बाजू न्याय मंत्री नी तो, चारे बाजू वावा थावा लागी, चारे बाजू इंके सारी व्यवस्ता चे, न्याय ने व्यवस्ता सारी चे, वावा थावा थावा लागी चे